बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पिछले में पिछले लेक्चर में हमने किया था हमारे जो वो एंटीबायोटिक्स एंटीबायोटिक्स में सबसे पहले कौन से वाले? सेल वॉल इनहिबिटर्स पढ़े थे, ठीक है जी। हमने अगर आपको याद हो तो हमने कहा था कि बैक्टीरिया को हम मुख्तलिफ तरीकों से ब्लॉक कर सकते हैं, उसकी किलिंग या उनकी फर्दर ग्रोथ को रोक सकते हैं। सेल वॉल में हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था पेनिसिलिन पढ़ा था इसमें। पेनिसिलिन के अलावा इसमें हमने कौन सी पढ़ी थी? अपना सेफेलोस्पोरिन्स पढ़े थे, फिर कार्बापेनम्स पढ़े थे और फिर मोनोबैक्टम्स पढ़े थे। ये आपके पास कौन से वाले थे? बीटा लैक्टम वाले थे। और नॉन बीटा लैक्टम में आपने वेनकोमाइसिन पढ़ा था और फॉस्फोमाइसिन पढ़ा था और इसके अलावा कौन सी चीजें पढ़ी थी? बेसिट्रासिन पढ़ा था वगैरह वगैरह, ठीक है जी। तो ये कौन सी थी? ये फिर नॉन बीटा लैक्टम वाली थी। सेल वॉल खत्म हो गया, ठीक है जी। आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो CELL MEMBRANE DISRUPTORS होंगे, ठीक है जी। सेल मेम्ब्रेन इनहिबिटर्स नहीं कह सकते बिकॉज ये सेल मेम्ब्रेन की सिंथेसिस को नहीं रोकता बल्कि सेल सेल मेम्ब्रेन को तोड़ता है। तो इस वजह से हम इनको क्या कहते हैं, इसको सॉरी इसको हम इनहिबिटर्स नहीं बोल सकते, इसको हम सेल मेम्ब्रेन डिसरप्टर्स बोलते हैं, ठीक है जी। Why? Because it disrupt the shape of the cell membrane, जिसकी वजह से आपके बैक्टीरिया की डेथ होती है। तो सेल मेम्ब्रेन डिसरप्टर्स हम आज पढ़ेंगे। अब सेल मेम्ब्रेन डिसरप्टर्स जब आपने पढ़ने थे, मुझे पहले आपको मैंने बताया था कि सेल का स्ट्रक्चर किस तरह होता है और वगैरह वगैरह, उसको रिपीट नहीं करते, ठीक है जी। डायरेक्ट हम ड्रग्स पे जाते हैं। अब सेल मेम्ब्रेन जो डिसरप्टर्स हैं ये बड़ा छोटा सा टॉपिक है, ठीक है, इतना कोई खास टॉपिक है नहीं, ना, ना, ना इतना लंबा है। इसमें आपके पास बुक में भी बड़ा छोटा सा एक दो तीन पैराग्राफ दिए हुए हैं। तो इसमें जो ड्रग्स आती हैं वो सिर्फ दो ड्रग्स आती हैं, ठीक है जी। एक आपके पास आती है जी डेप्टो डेप्टोमाइसिन, ठीक है जी, और दूसरी आपके पास आती है जी, वो दूसरी ग्रुप है बल्कि, ठीक है जी, तो उसे आप कौन सा ग्रुप कहते हैं? पॉलीमैक्सिन ग्रुप्स। ये ग्रुप आपके पास बेसिकली दो बैक्टीरिया से मिलकर बना है, इसमें इतने कोई खास बैक्टीरिया नहीं है, बस सॉरी दो एंटीबायोटिक होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों ड्रग्स इस्तेमाल होते हैं और ये किसके लिए? सेल मेम्ब्रेन को तोड़ने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब इन ड्रग्स को बारी बारी पढ़ते हैं, ठीक है जी। ये जो सबसे पहले कौन सा है? डेप्टोमाइसिन, डेप्टोमाइसिन पढ़ते हैं, ठीक है जी। The first one is dapto daptomycin. Daptomycin को बाकी कोई चीज नहीं पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर वगैरह को हम नहीं डिग्रेड करते, हम डायरेक्ट इसकी इसके काम की तरफ आते हैं कि आपका सेल मेम्ब्रेन कैसे टूटता है by the use of this thing daptomycin. Daptomycin क्या करती है? देखें, डेप्टोमाइसिन आपके पास एक कॉम्प्लेक्स बनाती है, ठीक है जी। डेप्टोमाइसिन अकेले काम नहीं करती, it combines, daptomycin combines with with calcium, calcium ions के साथ कंबाइन होकर एक कॉम्प्लेक्स बनाती है, ठीक है जी। कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो जाती है और जब कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन हो जाती है, कॉम्प्लेक्स क्या करता है, वो सेल मेम्ब्रेन पर जाके बैठ जाता है, उसके अंदर इंटीग्रेट हो जाता है। सेल मेम्ब्रेन को क्या कर देता है, अटैच, सेल मेम्ब्रेन अटैचमेंट हो जाती है इसकी। किसकी बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ? मैंने कहा कि daptomycin is a drug, it combines with calcium. Calcium ions आपके पास सेल मेम्ब्रेन से इन आउट होते रहते हैं, ठीक है, तो कैल्शियम के साथ ये मिल जाता है। कैल्शियम और डेप्टोमाइसिन एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। This complex sits on the cell membrane, cell membrane के ऊपर बैठ जाता है, ठीक है जी। और यही जो मेम्ब्रेन होती है, ये सॉरी ये जो कॉम्प्लेक्स होती है which is sitting on the cell membrane, it forms what?
फॉर्म्स अ पोर, ठीक है जी, एक पोर सा बनाता है, आप पोर कह ले या चैनल कह ले, ठीक है जी, ये चैनल बना लेता है। और इस चैनल के जरिए फिर क्या होता है, इस चैनल के जरिए आपका पोटाशियम इफ्लक्स होता है, ठीक है जी, पोटाशियम इफ्लक्स हो जाता है, पोटाशियम वहां से निकल जाता है। और जैसे ही पोटाशियम इफ्लक्स हो जाता है, it leads to what, it leads to depolarization. और डीपोलराइजेशन से क्या हो जाता है, अल्टीमेटली सेल इतना डीपोलराइज, इतना डीपोलराइज हो जाता है कि अल्टीमेटली सेल की डेथ हो जाती है, ठीक है जी। कौन से सेल की, बैक्टीरियल सेल की, ठीक है। आपने बैक्टीरिया को मारना था ना, तो किस, आप कैसे मारते हैं, आपने एक कॉम्प्लेक्स बनाया, ठीक है जी, इस कॉम्प्लेक्स के अंदर ड्रग थी और कैल्शियम था। इन इस कॉम्प्लेक्स ने क्या किया, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर बैठ गया और सेल मेम्ब्रेन के ऊपर बैठकर एक चैनल बना लिया। ये चैनल जब भी बन गया तो चैनल ने क्या किया, अपने अंदर एक रास्ता बना लिया। उस रास्ते से जो सेल के अंदर का जो पोटाशियम है वो पोटाशियम बाहर निकल गया और इस पोटाशियम का लॉस होने की वजह से डीपोलराइजेशन हो गई और डीपोलराइजेशन इतनी ज्यादा हो गई कि सेल की डेथ हो गई। ये डेप्टोमाइसिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, ठीक है जी। अगर मैं आपको इस तरह ड्रॉ करूं तो इसकी डायग्राम ऐसी होगी कि आपके पास फॉर एग्जांपल ये क्या है, ये आपके पास मेम्ब्रेन है, ठीक है। आपको पता है ना cell membrane is made up of lipid bilayer, ये वो लिपिड बाईलेयर है। For example this is the cell membrane, ठीक है जी, और इस पर अभी ड्रग ने एक्ट करना है। कौन सी ड्रग ने, डेप्टोमाइसिन ने। तो यहां पर एक ये ये डेप्टोमाइसिन है, सॉरी यहां पर नजर आ रहा है, ये डेप्टोमाइसिन है। क्या है, डेप्टोमाइसिन ड्रग है। ये ड्रग आ जाती है और ड्रग प्लस हो जाती है किसके साथ, कैल्शियम आयन के साथ। ये दोनों एक कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, ठीक है। ये वो कॉम्प्लेक्स है जो कि यहां पर आता है और कहां पर बैठ जाता है, ये वो कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। ये कहां पर बैठ गया, ये यहां पर बैठ गया सेल मेम्ब्रेन के ऊपर। ये कॉम्प्लेक्स पहले नहीं था, लेकिन अब कैल्शियम के साथ मिलकर इस ड्रग ने क्या कर लिया, कॉम्प्लेक्स बनाकर इस मेम्ब्रेन के ऊपर बैठ गया। जब मेम्ब्रेन के ऊपर बैठता है तो यहां पर बहुत सारे कैल्शियम आकर एक जगह पर बन मिल जाते हैं, बहुत सारे कैल्शियम आकर जम जाते हैं। तो when too much calcium, बहुत सारे कैल्शियम मिलकर एक जगह पर ऐसे इकट्ठा बना लेते हैं और, और उनके जरिए और उनके जरिए नीचे एक चैनल बन जाता है, ठीक है। ये चैनल बन गया, ये चैनल पहले नहीं था। अब ये ये क्या है, ये सेल मेम्ब्रेन है ना, सेल मेम्ब्रेन। और सेल मेम्ब्रेन क्या करती है, सेल मेम्ब्रेन चीजों को अंदर रखती है, सेल के अंदर रखती है। तो ये चैनल बनने की वजह से अब चीजें बाहर जाना स्टार्ट हो गई हैं। ये वो कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, ये वो ये वो कॉम्प्लेक्स है। इस कॉम्प्लेक्स के बनने के बाद यहां पर एक पोर बन गया, चैनल बन गया, और इस चैनल के जरिए क्या हुआ, इस चैनल के जरिए अब अंदर पड़ा हुआ अंदर पड़ा हुआ पोटाशियम बाहर चला गया। तो बाहर जब पोटाशियम चला जाता है, टू मच डी पोटाशियम का इफ्लक्स हो जाने से टू मच डीपोलराइजेशन हो जाती है, and extreme depolarization leads to cell death. अंदर आइंस की इतनी कमी हो जाती है कि सेल एक एक जो है ना अखीर लेवल के के डीपोलराइजेशन की तरफ चला जाता है, and that depolarization kill the cells, ठीक है जी। ये किस सेल की बात हो रही है, ये बैक्टीरियल सेल की बात हो रही है, and this is what you want. अगर आपने बैक्टीरिया को किल करना है तो आप क्या कर देते हैं, आप डेप्टोमाइसिन दे देते हैं, ठीक है जी। ये समझ आया, ये मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, ठीक है जी। This is all the mechanism of action. अब ये मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगी, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बाद हम ये पढ़ते हैं कि ये इसका स्पेक्ट्रम किसके खिलाफ है। स्पेक्ट्रम तो याद है ना, what is spectrum, spectrum याद है। स्पेक्ट्रम इसका ये है, it mostly mostly acts on acts against gram पॉजिटिव, ठीक है जी, ग्राम पॉजिटिव के खिलाफ इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसका स्पेक्ट्रम ये है। इसके अलावा इसमें आप ये रखें कि इसको किस किन बीमारियों में इस्तेमाल करते हैं, तो इनके जो यूजेस हैं इन डिजीजेस, वो कौन सी डिजीजेस हैं, वो स्किन, मोस्टली ये स्किन इन्फेक्शंस होती हैं, वो इन्फेक्शंस, वो देखें ये डेप्टोमाइसिन बड़ी तगड़ी दवाई है, ठीक है, इसको उन ग्राम पॉजिटिव के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है जो बाकी दवाइयों से नहीं मरते। तो आप इन दवाइयों को इस्तेमाल, डेप्टोमाइसिन को इस्तेमाल करके उस स्ट्रॉन्ग बैक्टीरिया को किल कर देते हैं, ठीक है जी। स्ट्रॉन्ग ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के खिलाफ इसको जो बाकियों से रेजिस्टेंट होते हैं वो डेप्टोमाइसिन से किल हो जाते हैं। अब वो कौन से होते हैं, अक्सर आपने देखा होगा लोगों को स्किन एक्नीज होती हैं, ठीक है। अब एक्नी में आपने पढ़ा था कि कौन सा बैक्टीरिया होता है, Staphylococcus aureus is the most common bacteria, ठीक है। तो स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया मरता नहीं है कुछ कुछ दवाइयों से, आप एजिथ्रोमाइसिन देते हैं वो नहीं मरता, आप ऊपर से कोई और दूसरी देते हैं वो नहीं मरता, तो वो मेथिसिलिन देते हैं वो भी नहीं मरता। तो वो बैक्टीरिया जो कि बाकियों से नहीं मरता, बाकियों से वो बाकियों के खिलाफ वो रेजिस्टेंट है, उस उन स्किन इन्फेक्शंस में आप इस डेप्टोमाइसिन को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। दो skin infections caused by resistant bacteria, resistant में आपके पास एम आर एस ए आता है, मेथिसिलिन रेजिस्टेंट स्टेफिलोकोकस ऑरियस, ठीक है जी। इसके अलावा किसमें इस्तेमाल होता है, ये ड्रगीज नहीं होते, ड्रगीज जो ड्रग एडिक्शन करते हैं, जो वो खून में अपना क्या नाम है आईवी इंजेक्शन लगाते हैं, आईवी इंजेक्शंस के तौर पे जो वो अब्यूज करते हैं, तो आपको पता है आईवी फ्लूइड जितना भी है वो वीनस सिस्टम कहाँ जाके ड्रेन होता है, हार्ट के जो राइट एट्रिया है वहां पर ड्रेन होता है ना, और वहां पर ट्राइकस्पिड वेल्व होता है। तो इन लोगों में जो वेल्वुलर डिजीज होती है वो कौन सी होती है, वो राइट साइडेड पे होती है ज्यादातर, ठीक है जी। तो राइट साइडेड का जो इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस है या वेल्वुलर इन्फ्लेमेशन होती है उसमें भी इसको इस्तेमाल की जाती है, ठीक है जी। तो आप कह सकते हैं कि it is used in the right sided. अच्छा, ये राइट साइडेड में क्यों कह रहा हूं, बिकॉज लेफ्ट साइडेड वाले इन्फेक्शंस के खिलाफ भी इसको चेक किया गया, लेफ्ट साइडेड इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस के खिलाफ भी चेक किया गया, उसके खिलाफ इसने काम नहीं दिखाया। इसने सिर्फ और सिर्फ daptomycin was only and only strong against the right sided infective infective endocarditis, ठीक है जी। तो ये चीज याद रखनी है, ये इसके यूजेस हैं, these are the two uses, ठीक है जी। ये डेप्टोमाइसिन की कहानी होगी, यहां पर डेप्टोमाइसिन खत्म हो गया, ठीक है जी। डेप्टोमाइसिन के खिलाफ आ, के बारे में इतना बहुत है। The next one will be what, the next one will be polymyxin, poly polymyxin sorry, ठीक है जी। अब पॉलीमिक्सिन जो आपके पास है ये बज़ाहिर एक मेडिसिन की तरह हम इसको स्टडी करते हैं, लेकिन जब आप इसको डीप डाउन स्टडी करते हैं तो इसमें दो, इसके दो टाइप्स पाई जाते हैं, ठीक है। इसमें जी दो फॉर्मुलेशंस पाई जाती हैं। वो दो फॉर्मुलेशंस कौन सी हैं, एक आपके पास आती है जी पोली पॉलीमिक्सिन बी और दूसरी आपके पास आती है जी पॉलीमिक्सिन ई, ठीक है जी। ये इसमें दो किस्म के आते हैं, पॉलीमिक्सिन आते हैं, और ये आपके अगर डेप्टोमाइसिन किसके खिलाफ ज्यादा एक्ट कर रहा था, ग्राम पॉजिटिव के खिलाफ, तो ये पॉलीमिक्सिन जो है it is used against what, it is used against gram negative, ठीक है जी, ग्राम नेगेटिव। ये इसका क्या है, ये इसका स्पेक्ट्रम है, ठीक है जी। It is used against gram negative bacteria. अब आती है इसके मैकेनिज्म की बारी में, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बारी आती है। तो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका क्या है, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इस तरह है कि आपको पता है जो ग्राम नेगेटिव होता है उसके अंदर तीन लेयर्स होती है ना, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो होता है उसके अंदर तो तीन लेयर्स होती हैं, ऐसा ही है ना, ऐसा ही है कि नहीं ऐसा? ये आपके पास कौन सी हुई, ये आपके पास एक लेयर हुई, ठीक है जी। It is made up of outer most कौन सी होती है, जो आउटर लेयर होती है बैक्टीरिया में ग्राम नेगेटिव में, it is made up of what, इसको कौन सा लेयर बोलते हैं, लिपोपॉलीसैकेराइड, शाबाश, जबरदस्त, ठीक है जी। तो ये आपके पास आउटर लेयर है और आउटर से जब आप अंदर आते हैं तो ये फिर इनर लेयर आ जाती है, ठीक है जी। It is made up of lipopolysaccharides and they are, और इस लेयर में आपके पास फॉस्फोलिपिड्स होते हैं, ठीक है जी। अब होता क्या है कि ये पॉलीमिक्सिन जो है ये आपके पास ऐसे किस्म का स्ट्रक्चर बना के आते हैं, ठीक है जी। ये आपके पास पॉलीमिक्सिन, ये पॉलीमिक्सिन है। तो शुरू में क्या करते हैं, ये बाइंड हो जाते हैं, it binds to what, it binds to the lipopolysaccharide. तो ये लिपोपॉलीसैकेराइड के साथ शुरू में बाइंड करते हैं। ये क्या है, ये क्या है, ड्रग है। और ये कौन सी ड्रग है, ये पॉलीमिक्सिन है। तो polymyxin comes and combine with lipopolysaccharide in the outer layer, ठीक है जी। जब ये आउटर लेयर के अंदर बैठ जाते हैं, पॉलीसैकेराइड लिपोपॉलीसैकेराइड में ये इतना सा सुराख बनाकर क्या करते हैं, अंदर आ जाते हैं, ठीक है जी। इसको पेनिट्रेट करके आउटर लेयर को पेनिट्रेट कर देते हैं। अगर आउटर लेयर की पेनिट्रेशन ना हो तो ये ड्रग अंदर इनर तक आ ही नहीं सकती। तो इसको पहले लिपोपॉलीसैकेराइड लेयर में से पेनिट्रेट होना पड़ता है। कुछ स्ट्रक्चरल डिफरेंशिएशन करके ये कुछ ना कुछ गेम चला के ये ड्रग अंदर आ जाती है। किसके साथ, किस कहां तक पहुंच जाती है, ये आपके इस इनर लेयर तक, ठीक है जी, जो आपकी क्या है, जो आपकी सेल मेम्ब्रेन है। तो यहां तक पहुंचने के बाद क्या हो जाता है, ये यहां पर सेटल हो जाता है। और इसको सेटल होने के लिए जगह कौन देता है, यहां पर पड़ा हुआ फॉस्फोलिपिड। तो आप कह सकते हैं कि यहां पर फॉस्फो लिपिड और क्या, phospholipid plus what, phospholipid plus the drug, ये आपके पास क्या हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं, ठीक है जी। और इसकी अटैचमेंट से यहाँ पर ये ड्रग फॉस्फोलिपिड के जरिए यहाँ पर इस सेल मेम्ब्रेन पर अटैच हो जाता है और ये सेल मेम्ब्रेन के अंदर क्या कर देता है, तोड़ फोड़ कर देता है। अब ये फॉस्फोलिपिड से बनने वाला है, फॉस्फोलिपिड के जरिए ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, अटैक हो जाएगा। कुछ ना कुछ स्ट्रक्चरल डिफरेंशिएशंस करके ये इस लेयर को तोड़ देगा, ठीक है जी। फिर आपको ये लेयर किस तरह मिलेगी, ये ये लेयर है, फिर ये अधूरी रह जाएगी इस तरह इस तरह, ठीक है जी। तो ये देखें ना, बीच में सुराख मिल रहे हैं आपको, बीच में सुराख मिल रहे हैं, ठीक है। ये सुराख क्या करेंगे, ये अंदर से कंटेंट बाहर निकाल देंगे, अंदर से कंटेंट बाहर आएगा, बाहर से कंटेंट अंदर आएगा, सारा सारा सारे का सारा जो सेल का स्ट्रक्चर है वो बर्बाद हो जाएगा, ठीक है जी। ये आपके पास क्या है, ये सेल मेम्ब्रेन है, ये सेल मेम्ब्रेन के अंदर सुराख हो गए हैं, ठीक है। ये सुराख पहले नहीं थे लेकिन अब हो जाएंगे, due to what, due to the drug interaction with the phospholipids and the structural differentiation, structural disruption, structure टूट जाएगा और वहां पर सुराख बन जाएंगे और फिर अंदर बाहर चीजें होती जाएंगी, कंटेंट अंदर बाहर होता जाएगा और आपकी सेल की डेथ हो जाएगी। यहां तक आपको समझ आया कि मैंने क्या पढ़ाया, यहां तक समझ आया आपको?
ये आपके पास एंटीबायोटिक का सेकंड पार्ट है, ठीक है जी। This is the these are the second types of antibiotics. कौन से? Cell membrane disruptors. Cell membrane disruptors कैसे काम करते हैं वो आपको मैंने बताया। इसमें बेसिकली दो मेडिसिन आती हैं, दो ड्रग्स आते हैं। एक इसमें आती है daptomycin and the second one is polymyxins. Daptomycin एक ही ड्रग है, डेप्टोमाइसिन अकेले काम नहीं कर सकती, वो कॉम्प्लेक्स बनाती है। कॉम्प्लेक्स किसके साथ बनाती है? कैल्शियम के साथ बनाती है। ये कॉम्प्लेक्स जाता है और कहां पर बैठता है? यहाँ पर ये कॉम्प्लेक्स सेल मेम्ब्रेन के ऊपर बैठ जाता है, ठीक है जी। सेल मेम्ब्रेन के ऊपर बैठ गया, सेल मेम्ब्रेन के ऊपर बैठने की वजह से यहाँ पर जो ये कॉम्प्लेक्स है it makes this channel kind of thing, ठीक है जी। ये चैनल बनाता है और इस चैनल के जरिए चीजें फिर बाहर से अंदर आती हैं और अंदर से बाहर जाती है। पोटेशियम जो अंदर पड़ा हुआ है वो सारा बाहर निकल जाता है। It leads to cell membrane depolarization और सेल मेम्ब्रेन की डीपोलराइजेशन से अल्टीमेटली क्या हो जाता है, फिर एक वक्त आता है कि आपका सेल बिल्कुल out of electrolytes and it leads to death of the cell. Cell membrane की वजह से क्या हुआ, सेल की डेथ हो गई। इसको हम किसके खिलाफ इस्तेमाल करते हैं? जो आपका डेप्टोमाइसिन है it mostly acts against the gram positive bacteria. वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया जो बाकी दवाइयों से नहीं खराब होता, नहीं मरता, वो इस डेप्टोमाइसिन से मरेगा, ठीक है जी। Uses against skin infection and right sided infective endocarditis, ठीक है जी। ये आपके पास पॉलीमिक्सिन की कहानी होगी जो कि अभी अभी हमने पढ़ी। हमने कहा कि पॉलीमिक्सिन में आपके पास दो टाइप्स आती हैं, पॉलीमिक्सिन बी, पॉलीमिक्सिन ई। वो हमारा काम नहीं है पढ़ना, हमने डायरेक्ट क्या करना है, हमने पढ़ना है कि it is mostly used against gram negative bacteria. और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये है कि ये पहले आउटर मोस्ट लेयर को पेनिट्रेट करके अंदर आता है, ये पेनिट्रेट अंदर आकर फॉस्फोलिपिड के साथ अटैच हो जाता है। फॉस्फोलिपिड के साथ अटैच होकर यहाँ पर ऐसी तबाही मचाता है कि आपका सेल मेम्ब्रेन टूट जाता है। सेल मेम्ब्रेन के टूटने की वजह से सेल का अंदर का कंटेंट बाहर जाता है और बाहर का कंटेंट अंदर आता है। ऑस्मोटिक डिफरेंशिएशन की वजह से आपकी सेल की क्या हो जाती है, सेल की डेथ हो जाती है, ठीक है जी। और सेल की डेथ होने के साथ आपको बैक्टीरिया भी मर जाता है।